Hello everyone, welcome to my channel. Students, आज हम लोग चालू करने वाले हैं thermal properties of matter का एक डेफिनेशन पॉइंट। इसमें दो छोटे डेफिनेशन को मैंने शामिल किया है जो जनरली अवॉइड कर दी जाती है, लेकिन अवॉइड क्यों की जाती है कि कहीं इंपॉर्टेंस इनका कम होता है या ज़्यादा यूज़ में नहीं आती, कहीं ड्यूरेशन में कहीं कहीं यूज़ होती, कहीं नहीं हो पाती। उसके लिए हमने आज हम यहाँ लिया है emissive power. तो emissive power को लेने के साथ हम एक और छोटी डेफिनेशन आगे बताऊंगा मैं आपको, वो भी इसमें साथ में लेने वाले हैं। स्टूडेंट्स, रही बात इनके नोट्स की, इसके सारी डिटेल्स जो मैंने जैसे बोला वर्ड्स अभी इनके सबके डेफिनेशन, सबके डिटेल्स कलर वाइज मैंने आपके लिए बहुत अच्छे से डिलीवर कर दिए हैं। यदि आप अभी तक नहीं देख पाए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए, जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं और उन्हें अच्छे से पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। स्टूडेंट्स, अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तो लगातार आपको नोट्स मिलते रहें और आप अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाते रहें। तो हम हमारा देखते हैं आज का हमारा लेक्चर शेड्यूल क्या है। लेक्चर शेड्यूल में जैसे आपको बताया कि आज हमारे लिए छोटी डेफिनेशन है, जिसमें हम सबसे पहले emissive power को ले रहे हैं। emissive power को समझने के लिए हमें कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स डेफिनेशन के जो समझना चाहिए वो प्रीवियस लेक्चर्स में मैंने दिए हैं। यदि आप नहीं पढ़ पाए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जाके देख सकते हैं ताकि ये डेफिनेशन और अच्छे से समझ में आ सके। सो स्टूडेंट्स, बिना देरी किए शुरू करते हैं emissive power. Emissive power क्या होती है? कहीं ना कहीं एमिशन से रिलेट करती है। तो emissive power क्या है? देखिए, the quantity of heat radiation emitted per second. देखिए, मान लीजिए मैं आपको एक सरफेस देता हूँ, एक सरफेस है जिसको हम मान लें इसका एरिया यूनिट है, इसका एरिया यूनिट है और इस पर पर सेकंड रेडिएशन जो एमिट हो रहा है, मान लीजिए ये रेडिएशन है, ये, ये एमिट हो रहा है इस पर यूनिट एरिया से और पर सेकंड रिलीज हो रहा है। तो ये जो पर सेकंड पर यूनिट एरिया से रिलीज हो रहा है, इसे हम क्या कहेंगे? Emissive power. और ये बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है students, the quantity of heat radiation emitted per second per unit area of a body is called emissive power. It is denoted by small e, इसे हम स्मॉल ई से डिनोट करेंगे। सो स्टूडेंट्स, यहाँ देखें आप कि it is depend upon the nature of the surface of body. अब देखिए, ये बात सही है कि जो सरफेस था वो हमने यूनिट लिया था, लेकिन सरफेस का भी अपना कोई नेचर होता है। कुछ सरफेस ऐसे होते हैं कि कुछ कम हीट को एमिट करते हैं और कुछ ज़्यादा को एमिट करते हैं। तो ये ज़रूर, ये कैपेसिटी कहीं ना कहीं डिपेंड करती है उस सरफेस की नेचर पे, उसका नेचर किस प्रकार से है कि वो क्या कर रहा है, कम कर रहा है या ज़्यादा कर रहा है। सो हम यहाँ मान लेते हैं कि लेट टी टाइम जो है और सरफेस एरिया ए है और उससे जो हीट रेडिएशन बाहर आ रहा है वो क्यू है। सो emissive power को हम क्या कह देंगे? emissive power हो जाएगा हमारा Q upon A into T. अब स्टूडेंट्स, कितनी सिंपल सी बात है कि Q upon A into T. अब यदि हम यहाँ देखते हैं समझने के लिए, थोड़ा सा आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि क्यू रेडिएशन है, पर यूनिट एरिया है तो वन और पर सेकंड है तो वन, तो क्यू केवल सिंपल। तो वही क्यू क्या हुआ, emissive power हो गया स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे हमने क्या देखा कि emissive power क्या थी, वही हीट रेडिएशन है जो एमिट हो रहा है। क्यू क्या था, वही हीट रेडिएशन है जो एमिट हो रहा है, कहाँ से, पर यूनिट एरिया से और पर सेकंड रिलीज हो रहा है। सो वो अमाउंट हीट एनर्जी का जो एमिट होता है किसी पर, किसी ऐसे एरिया से जिसकी सरफेस का एरिया पर यूनिट हो और उससे पर सेकंड पे वो रिलीज हो रहा हो, उसे हम क्या कहेंगे, emissive power. तो बहुत अच्छे सिंपल्स में लिखा हुआ है यहाँ पे, the quantity of heat radiation emitted per second per unit area of a body. Per second per unit area से जो एमिट हो रहा है उसे ही हम क्या कहते हैं, एमिटिंग, emissive power कहते हैं। इसे हम ई से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ फार्मूला बन गया हमारे पास E equal to Q into Q upon A into T. E का फार्मूला हमारा क्या बना, E equal to Q upon A upon A into T. अब इसकी यूनिट हम देखते हैं, यूनिट ऑफ emissive power. अब यहाँ देखें हम यूनिट के लिए क्यू, तो क्यू के लिए अपन क्या लेंगे, जूल लेंगे यहाँ पे स्टूडेंट्स। क्यू के लिए हम यहाँ लेंगे जूल अपॉन एरिया, एरिया जो है मीटर स्क्वायर है और टाइम जो है वो सेकंड है। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे joule per metre square into second इसकी यूनिट होती है, लेकिन हम इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाएं तो हमें एक नई यूनिट और मिल जाती है। देखिए मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे हमने जूल को लिया और जूल को लेने के बाद इसमें पर सेकंड को रख लिया और वन अपॉन मीटर स्क्वायर को अलग कर दिया। सो स्टूडेंट्स हम जानते हैं जूल अपॉन सेकंड वो क्या होता है, वाट होता है। तो ये यूनिट क्या हो जाएगी, वाट अपॉन एम स्क्वायर, मतलब वाट पर मीटर स्क्वायर। सो इसकी जो यूनिट हुई स्टूडेंट्स वो unit of emissive power is watt per metre square हुई। हम joule per metre square into second भी कह सकते हैं, लेकिन प्रॉपरली हम बोलेंगे watt per metre square. So students इसके डायमेंशन फार्मूले जब निकालना चाहें तो वो भी हम इजीली निकाल सकते हैं। देखिए आप यहाँ पे जूल की आप देखें कि उसके लिए तो हमारे पास M one L two T minus two उसकी यूनिट है। इस प्रकार से हम देख रहे हैं यहाँ पर कि joule into joule upon metre square into second पे हम जूल के लिए M one L two T minus two ले रहे हैं, मीटर के स्क्वायर के लिए एल स्क्वायर, और सेकंड के लिए हम जो सेकंड के लिए हम क्या लेने वाले हैं, टी। अब स्टूडेंट्स यहाँ आप देख रहे हैं कि एल स्क्वायर ऊपर चला जाएगा तो ये पावर पूरी तरह से खत्म हो जाएगी, तो एल ज़ीरो हो जाएगा, लेकिन टी की पावर यहाँ पे वन है, ऊपर जाके माइनस होगी तो टी माइनस थ्री हो जाएगा। इस प्रकार M one L zero T minus three इसका डायमेंशन फार्मूला। एक छोटी सी डेफिनेशन है, लेकिन डेफिनेशन को हमें इसलिए क्लियर रखना है कि ये तो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ही। कैसे इंपॉर्टेंट है, कहीं ना कहीं हमारा बेस जितना स्ट्रांग होगा कॉम्पिटिशन में अपन उतना अच्छा स्टैंड करेंगे। यहाँ पर कई छोटी चीज़ें स्कूल में छूट जाया करती है, कई बार इसलिए नहीं कि टीचर नहीं पढ़ा रहे, दे आर टीचिंग यू, लेकिन कहीं ना कहीं हम कॉन्सेंट्रेट नहीं करते कि यार इतनी सी बात से क्या है, लेकिन ये कहीं ना कहीं हमारे लिए, देखा आपने यहाँ पे मैंने आपको डायमेंशन फार्मूला भी बना के दिया और साथ में यूनिट भी एक्सप्लेन करके दी ताकि आप ये समझ सकें कि किस तरीके से हमें कॉम्पिटिटिव के लिए तैयारी भी करनी चाहिए और एक एक चीज़ को बिना छोड़े स्टडी करनी चाहिए। सो आई थिंक ये समझ में आ गया होगा, बहुत छोटा सा पॉइंट है। अब हम अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, emissivity.
So students, emissivity जो है वो देखिए क्या है। Emissivity है कि एक emissive power किसकी, किसी बॉडी की, किसी बॉडी की emissive power को कंपेयर करवाया जा रहा है black body की emissive power से। तो यहाँ दो emissive power है, एक तो बॉडी की emissive power और एक black body की emissive power। उनका रेशियो यदि हम देखते हैं तो वो emissivity होती है। The ratio of emissive power of a body and emissive power of a perfect black body, किसी बॉडी का और परफेक्ट black body का दोनों के emissive power का ratio on same at same temperature is called emissivity. दोनों का temperature सेम होना जरूरी है। जो बॉडी का temperature है वही black body का temperature होना चाहिए, चाहे वो कहीं और रखी हो, लेकिन यदि साथ में रखी है तो temperature उनका दोनों का सेम होना चाहिए और दोनों की emissive power को निकालेंगे हम और उनका रेशो हम जब फाइंड करेंगे तो वो हमारी होगी emissivity. इसे हम एप्सिलॉन से रिप्रेजेंट करते हैं students. It E is a emissive power of body and capital E is a emissive power of a perfect black body. मैंने आपसे क्या कहा, दोनों का रेशो देखिए E upon E, so emissivity epsilon equal to E upon E. अब आप ये जानते हैं हमेशा कि black body का हमेशा एमिसिव कहीं दूसरी बॉडी से ज़्यादा होता है। So value of E is always less than value of capital E, जो किसको स्टैंड करती है, किसके लिए स्टैंड करती है, वो परफेक्ट black body के लिए करती है। तो ये E is less than E, so emissive emissivity of the body is less than 1। कभी भी हमेशा किसी बॉडी की as compare to black body, perfect black body, वो हमेशा क्या होगी, लेस देन 1। ये छोटी छोटी दोनों डेफिनेशन थी स्टूडेंट्स, आई थिंक आपको क्लियर हो गई होंगी और समझ में आ गया है। तो इसे एक बार और देखकर लिखिए ज़रूर, लिख कर करने से परफेक्शन आ जाता है और आप आगे बढ़ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then stay blessed and good bye.